वर्ष 2022 बीत रहा है, अब हम 2023 के स्वागत के लिए खड़े हैं। बीते वर्ष में शराब कारोबारियों पर उत्पाद अधीक्षक के नेतृत्व में बहुत बड़ी बड़ी कार्रवाइयाँ हुई। कई बार तो बोलेरो और स्कॉर्पियो के अंदर तहखाने बनाकर छिपाकर रखी गई शराब बरामद की गई, तो वीर कुंवर सिंह सेतु से भी लगातार तस्कर शराब की तस्करी करते पकड़े गए। उत्पाद अधीक्षक देवेंद्र प्रसाद का कहना है कि यह कार्रवाई नौ वर्ष में भी जारी रहेगी और नए साल में भी शराबबंदी कानून का अनुपालन कराने के लिए पुलिस ऐसे ही तत्पर रहेगी। उधर रेल पुलिस को बीतते हुए वर्ष में एक बड़ी सफलता मिली है। रेल पुलिस ने ट्रेन से अब तक की सबसे बड़ी खेप के रूप में तकरीबन साढ़े नौ लाख रुपए की शराब बरामद की है। साथ ही इस मामले में 24 तस्करों को भी बक्सर और पटना के कई ठिकानों से पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इसकी जानकारी रेल डीएसपी प्रशांत कुमार ने पत्रकारों को दी। उन्होंने बताया कि यह कार्रवाई आगे भी चलती रहेगी। हालाँकि यह एक बहुत बड़ी कार्रवाई थी। उधर बक्सर में चल रहे सेक्स रैकेट का खुलासा भी बीतते वर्ष में हुआ। बक्सर में यूँ तो सेक्स रैकेट संचालित होने की बातें अक्सर सामने आती हैं, लेकिन काफ़ी संख्या में लड़के लड़कियों का पकड़ा जाना और विभिन्न होटलों को सील किए जाने की खबर इस वर्ष सुर्खियों में रही। होटलों को सील किए जाने की प्रक्रिया अब भी चल रही है। उम्मीद है कि एक दो दिनों के अंदर उन होटलों को सील कर दिया जाएगा जिनमें देह व्यापार का धंधा चल रहा था और जो बक्सर की पावन धरा को कलंकित कर रहा था। अनुमंडल पदाधिकारी धीरेन्द्र कुमार मिश्रा ने इस बात की पुष्टि भी की है। इसके अतिरिक्त नगर निकाय चुनाव इस वर्ष सुर्खियों में रहा। नगर निकाय चुनाव भी इस वर्ष सुर्खियों में रहा। पहली बार प्रत्यक्ष रूप से चेयरमैन तथा उप चेयरमैन चुना जाना था। जनता ने बखूबी अपना कर्तव्य निभाया और ऐसे लोगों को मतदान किया जो जनता को भलीभांति समझ सके और उनके दुख दर्द को दूर कर सके। इस बार कई पुराने किले ढह गए तो कई ऐसे चेहरे आए जिनकी जीत अप्रत्याशित थी। बहरहाल जनता ने नए लोगों को चुन लिया है और जनता यह उम्मीद कर रही है कि नया वर्ष उनके लिए मंगलमय होगा। बात गंगा की स्वच्छता की करें तो बक्सर में गंगा नदी में शवों के प्रवाहित किए जाने का सिलसिला अब थम सके, इसके लिए प्रशासन ने पहल की है। एसजेवीएन के सहयोग से चौसा में विद्युत शवदाह गृह जल्द ही बन जाएगा, जिसके लिए जिला पदाधिकारी तथा अन्य अधिकारियों ने चौसा पहुंचकर घाट का निरीक्षण भी किया था। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर जो जिले में सुर्खियों में रही वह यह थी कि जिला कृषि पदाधिकारी के यहाँ निगरानी विभाग का छापा पड़ा था। निगरानी विभाग ने जब उनके घर से प्राप्त दस्तावेज खंगाले तो ज्ञात हुआ कि जिला कृषि पदाधिकारी के पास आय से अधिक संपत्ति है, या यूँ कहें कि उनके पास अकूत संपत्ति है। फिलहाल उस मामले की जांच चल रही है। बक्सर में पहली बार आयोजित सनातन संस्कृति समागम जैसा भव्य आयोजन भी इस वर्ष सुर्खियों में रहा। केंद्रीय मंत्री सह बक्सर सांसद अश्विनी कुमार चौबे के नेतृत्व में यह कार्यक्रम बक्सर के अहिल्या धाम में भली भांति संचालित हुआ और संपन्न हुआ। इसमें देश विदेश के कई संत महात्मा पहुंचे थे और बक्सर में इस तरह का यह पहला आयोजन था जो कि एक बड़े भूभाग पर आयोजित किया गया था और उसमें एक साथ देश के तमाम संत महंतों का बक्सर की जनता ने दीदार किया। बक्सर में इस तरह के आयोजन को ऐतिहासिक बताते हुए केंद्रीय मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने कहा कि उनकी इच्छा थी कि जिस संसदीय क्षेत्र से वह सांसद हैं, वहां साधु महात्माओं के समागम से देश विदेश में बक्सर की ख्याति फैले और यह सपना पूरा करने में वह सफल भी रहे। इसके अतिरिक्त तकरीबन दो साल के बाद
बक्सर में एक बार फिर सीताराम विवाह महोत्सव धूमधाम से आयोजित किया गया। नया बाजार में आयोजित इस कार्यक्रम में एक बार फिर बक्सर की धरा पर मिथिला का नज़ारा दिखा और परम पूज्य संत मामा जी की याद में चले आ रहे इस कार्यक्रम का सबने आनंद लिया। यह कार्यक्रम वर्षों से संत मामा जी की याद में चलता है।
चलते चलते बात अमसारी कांड की। अमसारी में वर्ष की शुरुआत में ही जहरीली शराब पीने से छह लोगों की मौत हो गई थी। उनके स्वजनों के घाव अब भी नहीं भर सके हैं। नौ वर्ष की मंगल कामनाओं के साथ चंद्रकांत निराला।